डायरेक्शंस रियली मैटर्स। जब आप स्कूल कॉलेजेस में होते हैं या होंगे तो आपने नोटिस किया होगा सबसे ज़्यादा डायरेक्शंस मिलती हैं टीचर्स से, एल्डर्स से और फिर पेरेंट्स से, जिसे आप पे माननी ही होती है और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको मिलती है बहुत सारी पनिशमेंट्स। क्या उन सभी डायरेक्शंस का फ्यूचर में कोई यूज़ भी है? क्या कभी उन्होंने सोचा कि जो वो डायरेक्शंस दे रहे हैं वो एक्चुअली ना कि केवल बेकार हैं बल्कि आने वाले टाइम में बच्चे के सिर पर बोझ भी बन सकती हैं? मगर ये चीज़ें सोचने के लिए कौन तैयार है? बिल्कुल भी नहीं। फॉर एग्जाम्पल, हैंडराइटिंग ख़राब होने पर पनिशमेंट्स मिलती है ना, लेकिन क्या पता आप गेस्टेड ऑफिसर बन जाएं और सिर्फ सिग्नेचर से ही काम चल जाए, तो हैंडराइटिंग की तो ज़रूरत पड़े ही नहीं। एल्जेब्रा और कैलकुलस ना ठीक होने पर कई बार आपको बहुत सारी पनिशमेंट्स दी जाती हैं, लेकिन क्या पता आप फ्यूचर में क्रिएटिव फील्ड में शिफ्ट कर जाएं और आपको मैथ्स की ज़रूरत ही ना पड़े। ऐसे ही जब हमें डायरेक्शंस तो मिलती है मगर वो यूज़फुल नहीं होती तो हमारा नुकसान होता है और हमारा एक लंबा समय बर्बाद हो जाता है। आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सभी उन लोगों के लिए जो डेफिनेटली ये चार चीज़ें चाहते हैं अपनी लाइफ में: हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस और रिलेशनशिप्स। ये चार चीज़ें ऐसी हैं जो हर किसी को चाहिए, लेकिन उन्हें ये नहीं मालूम कि वो इनमें से सबसे ज़्यादा क्या चाहते हैं और अगर चाहते हैं तो वो कैसे मिले। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आपका डेट ऑफ बर्थ आपको ये बता देता है कि कौन सा डायरेक्शन आपके लिए बेस्ट है। अगर आप स्कूल में, कॉलेज में, घर पर, office में या कहीं भी जहाँ भी आप काम करते हैं, अगर इन डायरेक्शंस को फॉलो करें तो आपको हर वो चीज़ मिल जाएगी जो आप डिज़ायर करते हैं। लेकिन डिज़ायर ठीक से कीजिए, क्लियर रहिए अपना डिज़ायर्स को लेकर, ऐसा नहीं कि डिज़ायर के टाइम ही बहुत कंफ्यूज हो। तो चलिए आज इस वीडियो में बात करते हैं कि आपके लिए कौन सी बेस्ट डायरेक्शन है। मैं बताती जाऊंगी डेट ऑफ बर्थ और साथ में आपका डायरेक्शंस नोट डाउन करते जाइए। जल्दी से ले आइए एक पेन, पेन और पेपर और उसमें लिखते जाइए। साथ ही इस वीडियो को सबको फॉरवर्ड कर दीजिएगा ताकि वो भी अपने लिए बेस्ट डायरेक्शंस देख सकें और किसी भी परेशानी से बाहर आ सकें। मैं हूँ Rashmi Sinha, एक numerologist, vastu consultant and a parent counsellor. तो चलिए सब्जेक्ट पर आगे बढ़ते हैं। जब डायरेक्शंस की बात होती है तो बात होती है ज्योग्राफी की, साइंस की। तो जल्दी बताइए कितने डायरेक्शंस होते हैं? सबको पता ही होगा, छोटे-छोटे बच्चे भी जानते हैं भाई। हमारे पास होते हैं फोर डायरेक्शंस, लेकिन फोर सब डायरेक्शंस भी होते हैं। चलिए उनके नाम ले लेती हूँ एक बार। North, south, east and west, ये तो फोर डायरेक्शंस हो गए। अब आठ कैसे हुए? तो आपको कॉर्नर्स भी देखने हैं, डायगोनल्स भी देखने हैं। तो north east, north west, south east और साउथ वेस्ट, ये भी चार डायरेक्शंस हुए। तो टोटल हमारे पास हो गए एट डायरेक्शंस। लेकिन Vastu shastra में दो और डायरेक्शंस को भी काउंट किया जाता है, जिन्हें हम कहते हैं आकाश और पाताल। तो डेफिनेटली आपने पूजा करते समय पंडित को देखा होगा, वो ओम मंगलम मंगलम करके ऊपर और नीचे भी कुछ फेंकते हैं, because that is for Akash and Patal. तो आपके डायरेक्शंस के हिसाब से हम लोग एक एक करके आगे बढ़ते हैं कि इन एट डायरेक्शंस में आपको कौन सी डायरेक्शन दी गई है और आपके प्लैनेट किस डायरेक्शन में बैठे हुए हैं।
पहले कि इस वीडियो में आगे बढ़े, छोटा सा मिशन है मेरा, मैं वो आपको बता देती हूँ। और मेरा मिशन है to make you understand the power of occult science, how it creates the clarity in future and gives you a very good results in very few days. If you really believe this science and you wanted to learn, please contact me on Instagram, Telegram or Twitter, or here also you can also write your comment. तो वहाँ मत भूलिएगा, क्योंकि इस शास्त्र को एक्सपीरियंस करने में सबसे पहले जो आपको मज़ा आएगा वो है खुद को समझने में। तो बिल्कुल इससे वंचित मत रहें और इसको अनदेखा ना करें। और जानते हैं आप मेरे वीडियो को क्यों देख रहे हैं, ये भी एक तरह का साइंस है। हम कनेक्ट उन लोगों से होते हैं जहाँ हमें कनेक्ट होना होता है। It's all Karmas. तो चलिए अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक जो है न्यूमरो vastu के हिसाब से कौन सा प्लैनेट किस डायरेक्शन में बैठा है और आप किस प्लैनेट से बिलोंग करते हैं। बारी आती है सबसे पहले नंबर की, और वो है जो लोग भी किसी भी मंथ की फर्स्ट को, टेंथ को, नाइनटीन्थ को या फिर ट्वेंटी एट्थ को बॉर्न है, तो आपके स्वामी तो सीधा सूर्य हैं, जो कि प्लैनेट्स में राजा भी माने जाते हैं, पिता भी माने जाते हैं। You are govern by sun and your you should face always east direction, क्योंकि ईस्ट में यानी पूर्व दिशा के तरफ ही सूर्य निकलते हैं, तो वो सूर्य की दिशा है। और जब आप उधर चेहरा करके बैठते हैं या उधर आप स्टडीज़ कर रहे हैं या office में बैठ रहे हैं या कहीं भी जहाँ भी आप कोई काम करते हैं, वहाँ अगर उस फेसिंग में काम करते हैं तो आपको ज़्यादा रिजल्ट्स मिलेंगे। अब बारी है सेकेंड, यानी जो लोग किसी भी मंथ की सेकेंड को या फिर इलेवेंथ को या फिर ट्वेंटियथ को या फिर ट्वेंटी नाइन्थ को बॉर्न है, तो ये सभी लोग नंबर टू बॉर्न माने जाते हैं और इनके स्वामी चंद्रमा हैं, यानी मून, यानी ये माँ का घर है। आपकी माँ से जुड़ी सारी फिगर्स, जो भी माँ मदर फिगर्स होती हैं वो रिस्पेक्टफुल होती हैं, उनका घर होता है ये। और आपको जो डायरेक्शन दी गई है, अलॉट की गई है, वो है नॉर्थ वेस्ट। याद रखिएगा, यानी आपको उत्तर पश्चिम दिशा की तरफ ही फेस करके बैठना है, जिधर चंद्रमा आपको सहयोग करेंगे और आपकी सारी इच्छाएं जल्दी पूरी हो जाएंगी। अब बारी है नंबर थ्री की, यानी ऐसे लोग जो किसी भी मंथ की थर्ड को, ट्वेल्थ को, ट्वेंटी फर्स्ट को या फिर थर्टीएथ को बॉर्न होते हैं, ये सीधा आते हैं बृहस्पति ग्रह से, यानी जुपिटर से। गुरु का घर है ये, यानी टीचर्स का प्लेस। उनकी रिस्पेक्ट ज़रूर करें, खासकर अगर आप इस डेट को बॉर्न हैं। और आपको जो डायरेक्शन मिली हुई है वो है नॉर्थ ईस्ट। आपको पता ही होगा Jupiter is the largest planet in the whole planetary system, तो इसलिए गुरु को सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट मिली हुई है। तो आपको यूज़ करना है नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर, यानी कि उत्तर पूर्व का कोना। यहीं आप बैठें और वहाँ से आप सारे काम करें, चाहे आप स्टूडेंट हो, बिजनेस होल्डर हो, कोई office में काम करते हो या कोई भी काम करते हो, इस डायरेक्शन को यूज़ करके जादू देखिए। नंबर फोर वाले कौन से लोग होते हैं भाई? सीधा यूरेनस वाले। नंबर फोर मतलब you are born on fourth, thirtieth, ट्वेंटी टू या फिर थर्टी फ़र्स्ट, यानी इस डिजिट से आप बिलोंग करेंगे तो आपके स्वामी हैं यूरेनस यानी कि राहु। अब राहु केतु की कहानी तो समुद्र मंथन के समय से ही काफ़ी प्रचलित है, लेकिन इनको, इन्होंने जो है वो श्राप दिया था सूर्य और चंद्रमा को, और इस वजह से हमेशा ग्रहण लगते हैं। सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण आपने सुना होगा। तो जब सूर्य और चंद्रमा चक्कर काटते हैं और उनको एक एंगल में आ जाते हैं, वो एक सिरे पर आ जाते हैं, तो जो उनके कॉर्नर्स हैं वही हमारे राहु केतु हैं। राहु वाले लोगों को जो सिंबलाइज करते हैं जो लोग, वो हैं under workers, poor people, those are working on somewhere. उनकी ज़रूर रिस्पेक्ट करें, उनको कुछ ना कुछ दान दक्षिणा ज़रूर देते रहें। और आपको जिस डायरेक्शन में बैठना है वो डायरेक्शन है साउथ वेस्ट यानी दक्षिण पश्चिम। यहाँ बैठे हैं राहु, तो आप इस डायरेक्शन में बैठें और वहीं बैठकर अपना काम करें और अपने लाइफ में आने वाले हर स्ट्रगल्स और हर हेल्थ इश्यूज़ को यहाँ बैठकर देखें कि कितनी आसानी से वो कंट्रोल होने शुरू हो जाएंगे। अब बारी है नंबर फाइव की, और नंबर फाइव यानी you are born on fifth, fourteenth और twenty third of any month, यानी आप हैं number five and your planet is Mercury. You you can call in Hindi Budh ग्रह। बुध ग्रही हैं आप, और ये प्लैनेट एक प्रिंस प्लैनेट कहलाता है, यानी बच्चों का घर है ये। जो भी बच्चे आपके इर्द गिर्द खेल रहे हैं, आपसे किसी तरह की मदद मांगने आ रहे हैं, उनकी मदद करने से बिल्कुल ना हिचकिचाएं, तभी बुध ग्रह स्ट्रॉन्ग होते हैं। और जो डायरेक्शन आपको चुननी है वो है नॉर्थ की डायरेक्शन यानी उत्तर की दिशा। इस दिशा में अपना चेहरा करके बैठें और office हो, घर हो, बिजनेस हो, या फिर आप ऑनलाइन ही क्यों ना काम करते हो, ये डायरेक्शन आपको ज़रूर सूट करेगी। ट्राई करके देखिए। Move to the next number which is number six, यानी अगर आप किसी भी मंथ की सिक्स्थ को, फिफ्टींथ को या फिर ट्वेंटी फोर्थ को बॉर्न हैं तो आप हैं सीधा वीनस से, और वीनस यानी कि शुक्र ग्रह, शुक्राचार्य का ग्रह, वो दैत्यों के गुरु माने जाते हैं और भोग विलास के जो है वो भगवान हैं। <laughs> यानी पति पत्नी के संबंधों को सीधा वीनस ग्रह से जोड़ा जाता है। तो इस ग्रह के लिए यानी अगर आप एक अच्छे रिलेशनशिप को उम्मीद कर रहे हैं अपनी लाइफ में, चाहे वो किसी के साथ भी रिलेशनशिप्स हो, नॉट ओनली हस्बैंड वाइफ, आपके office इंचार्ज हो सकते हैं, आपके बॉसेस हो सकते हैं, आपके बिजनेस कलीग्स हो सकते हैं, को वर्कर्स हो सकते हैं, और जिस भी रिलेशनशिप में आप दिक्कत उठा रहे हैं, स्पेशली अगर आप शुक्र ग्रह से हैं, तो जो डायरेक्शन आपको लेनी है वो है साउथ ईस्ट की, यानी दक्षिण पूर्व की। इस दिशा में आप बैठें और अपने लाइफ में मिरेकल्स यानी इस मैजिकल मोमेंट को एंजॉय करें। अगर आप किसी भी मंथ की सेवेंथ को, सिक्सटीन्थ को या फिर ट्वेंटी फिफ्थ को बॉर्न हैं तो आपके स्वामी होते हैं केतु यानी कि नेपच्यून। अब नेपच्यून किस चीज़ का घर है? तो नेपच्यून है फैमिली रिलेशनशिप्स का, फैमिली सपोर्ट का, फ्रेंड सपोर्ट का।
नेबर सपोर्ट का, इन सबसे जो सपोर्ट हमें मिलता है वो मिलता है केतु की वजह से। और आपको पता है आपकी लाइफ कब बैलेंस होगी? जब आप ब्रह्मस्थान में बैठेंगे, यानी मिड ऑफ द सेंटर। अगर आप किसी भी जगह काम करते हैं, जो वहाँ का सेंटर, अगर वो जगह आपको मिल जाए, अगर आप घर के भी किसी सेंटर प्लेस पे ही काम करें तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो आपको चुनना है सेंटर, ना कि कोई भी डायरेक्शन। आप सेंटर में बैठ सकते हैं, you are a very balanced person, आप कहीं भी बैठ सकते हैं <laughs> बट ब्रह्मस्थान है ना। अगर आप किसी भी मंथ की एट्थ को, सेवनटीन्थ को या फिर ट्वेंटी सिक्स को बॉर्न हैं तो आपके जो गुरु हैं वो है शनि भगवान। और शनि भगवान बड़े न्यायप्रिय माने जाते हैं। वो हर उस जानवर को बिलोंग करते हैं जो स्ट्रे हैं। Stray animals are the symbols of Shani Bhagwan. Saturn is a god of karmas, यानी हमारे कर्मा के भी वो भगवान हैं। और जो डायरेक्शन उन्होंने चुनी है वो है वेस्ट की, यानी पश्चिम की दिशा। तो पश्चिम की दिशा में हमारे कर्मास यानी शनि भगवान बैठे हैं। और अगर आप शनि ग्रह से हैं तो आपको भी इसी डायरेक्शन फेसिंग अपना office, रूम या स्टडी टेबल रखना चाहिए, ताकि आपको बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स मिले और आपकी लाइफ में आने वाले स्ट्रगल जो है वो मिनिमाइज हो जाए। Last but not the least, the number nine. If you are born on ninth, eighteenth और ट्वेंटी सेवेंथ, किसी भी मंथ में अगर आप इस डेट को बॉर्न हैं तो आप हैं सीधा मंगल ग्रही, यानी मार्स आपके जो है वो प्लैनेट हैं। और मार्स प्लैनेट रेड हॉट होते हैं, यानी गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, लेकिन बड़े ही पारिवारिक होते हैं। ये हमारे सेनापति भी माने जाते हैं और साथ ही साथ हमारे बड़े भाई बहनों का सिंबल भी करते हैं। ये मंगल ग्रह से हमारे भाई बहनों के साथ हमारे रिश्ते अच्छे होते हैं अगर हमारा मंगल ग्रह अच्छा हो। और जो दिशा इन्होंने चुनी है वो है दक्षिण की दिशा, यानी साउथ की डायरेक्शन। तो अगर आप मंगल ग्रही हैं या आप इन डेट्स को बॉर्न हैं तो हमेशा दक्षिण दिशा की तरफ यानी साउथ की तरफ फेस करके ही अपना काम करें और फिर वहाँ से बहुत सारे अच्छे रिजल्ट्स उठाएँ और बहुत सारी एंगर को कंट्रोल करें। <laughs> मैंने तो अपना काम कर दिया, आपके आपके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से सारे डायरेक्शंस बता दिए। अब एक छोटी सी दक्षिणा आप भी मुझे दे दीजिए, कम से कम अपने परिवार के और जानने वालों के मोबाइल से अभी के अभी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आराम से इस वीडियो को देखिए और उन सभी दोस्तों और जानने वालों को शेयर कर दीजिए जिनको भी अपने डायरेक्शंस को लेकर कंफ्यूजन है, या वो जहाँ भी काम करते हैं या पढ़ते हैं या जो भी जगह वो मौजूद हैं वहाँ उनको दिक्कतें आ रही हैं। तो याद रखिए यही है उसका सोल्यूशन। एक बार ट्राई करके देखिए, होपफुली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। मेरी सारी blessings आपके साथ हैं। मुझे फॉलो करना मत भूलिएगा Instagram, telegram और Twitter पर। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स हैं और आपके suggestions are always very precious to me. Thank you for watching my videos and giving lots of appreciation. Thank you, take care.